हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम mobile charger repair करना सीखेंगे, किस तरह से आप mobile charger को repair कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये हमारे पास vivo का mobile charger है, ये चार्जिंग नहीं उठा पा रहा है, तो किस तरह से ये इसे आप ठीक कर सकते हो। चलिए इसे ठीक करते हैं। तो इसे चेक करते हैं पहले ये चार्जिंग उठा पा रहा है या नहीं, तो इसे चेक कर लेते हैं। ये चार्जिंग उठा पा रहा है कि नहीं, इसे चेक करते हैं। इसे लाइन देते हैं। ये हमारे पास mobile में देखिए दोस्तों, ये चार्जिंग नहीं उठा पा रहा है। तो इसे repair करके आप लोगों को बताएंगे इसे कैसे repair कर सकते हैं आप लोग। तो चलिए, आपको क्या करना है, पहले इस charger को ओपन कर लेना है। तो इसे खोल लेते हैं। इस तरह से पीछे का ढक्कन आपको पेचकस की मदद से हटा देना है, इस तरह से। तो पीछे का ढक्कन खोल के हमें इस charger का बोर्ड जो अंदर में रहता है इसे बाहर कर लेना है। तो बोर्ड को हमें पिलास की मदद से बाहर कर लेते हैं। इस तरह से आपको खींच के बोर्ड को बाहर कर लेना है। देख सकते हो ये हमारा किट charger का। तो इसे में देखना है हमें क्या ख़राबी है, ये चार्जिंग नहीं उठा पा रहा है। तो देख सकते हो दोस्तों, ये हमारा पिन जो है चार्जिंग का, जिसमें हमारा कट घुसता है, ये पिन इसका प्रिंट उखड़ चुका है, इसलिए चार्जिंग नहीं उठा पा रहा है। देख सकते हैं आप, ये पिन टूट गया है। तो इसे हमें सोल्डर आयरन की मदद से इसे सोल्डिंग करना पड़ेगा। तो इसे सोल्डिंग कर कर देखते हैं कि ये चार्जिंग उठा पाता है या नहीं। तो चलिए इसे पहले हम सोल्डिंग कर लेते हैं। तो इस तरह से सोल्डर आयरन की मदद से हमें सोल्डिंग कर लेना है। देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से आप सारा पिन को सोल्डिंग कर लें। तो दोस्तों हमने इसे पिन को सोल्डिंग कर लिया है। तो इस तरह से आपको सारा पिन को सोल्डिंग कर लेना है।
क्या होता है कि ये पिन निकाल बाहर निकाल बाहर करने से हिल हिल के इसका प्रिंट उखड़ जाता है और ये हमारा चार्जिंग नहीं उठा पाता है। तो इसे आपको देखना है कि ये पिन निकल गया है कि नहीं, तो इसे सोल्डिंग कर देना है। तो इस तरह से आपका charger ठीक हो सकता है। तो इस तरह से आपको देखते हैं इसे charger को काम करता है या नहीं, तो इसे सेट कर लेते हैं। तो इस तरह से घुसा लेना आपको charger किट को, इस तरह से घुसा कर ये हमारा पीछे वाला ढक्कन इसे हमें बंद कर देना है। और ये देखते हैं चार्जिंग उठा पाता है कि नहीं अब। तो चलिए इसे लाइन देकर देखते हैं। तो हमारा charger में हमें वायर को कनेक्ट कर लेना है। तो इसमें हमने इस तरह से mobile घुसा कर देखिए दोस्तों, ये चार्जिंग उठा पा रहा है आसानी से। इस तरह से आप mobile charger को ठीक कर सकते हो घर पर आसानी से। देखिए चार्जिंग उठा पा रहा है आसानी से।